नमस्कार बोल्ड स्काई में आपका स्वागत है शरीर पर सूजन के कई कारण हो सकते हैं ये सूजन शरीर के अंदर हो रहे बदलाव और परिशानियों की ओर इशारा करती है आमतोर पर सूजन दर्द या किसी चोट के कारण होती है लेकिन कई बार सूजन का कारण कोई गंभीर बिमारी भी हो सकती है सूजन के साथ कई बार बुखार आने और लगतार प्यास लगनी जैसी समस्या होती है शरीर के अलग-अलग अंगों में सूजन अलग-अलग हेल्थ प्रॉब्लम की और इशारा करता है कई बार thyroid के कारण पूरे शरीर में सूजन हो जाती है जो देखने में मोटापे सा मालूम होता है ये समस्या thyroxine hormone की कमी के कारण हो सकती है बहुत से लोग सूजन को गंभीरता से नहीं लेते हैं लेकिन ऐसा करना सिहत के साथ छेड़ छाड़ साबित हो सकता है रिपोर्ट के मुताबिक सूजन कई बार internal problem की वज़े से भी हो सकती है कई बार heart, liver और kidney की विमारियों के कारण भी शरीर में सूजन आ सकती है सूजन के कारण आपको थकान और सांस लेने में दिक्कत महसूस कर सकते हैं चलिए आपको बताते हैं शरीर में सूजन के कारण क्या है और किन घरे लूप चारों से शरीर की सूजन को कम किया जा सकता है सूजन के कारण kidney जब kidney सही तरीके से काम नहीं कर पाती तो शरीर से toxin बाहर नहीं निकल पाते शरीर में जम्मा होने लगते हैं जिसके कारण सूजन हो सकती है चेहरे और हाथ पैर पर सूजन किड़नी की समस्या का संकेत हो सकती है thyroid पूरे शरीर पर मोटापा सूजन की तरह नजराना thyroid की समस्या के कारण हो सकती है अगर आपको शरीर में अचानक सूजन महसूस हो रही है तो डॉक्टर से समपर करें लीवर लीवर की समस्या के कारण पेट में तेज दर्द और सूजन आ सकती है मही महिलाओं में कई बार पीरिट्स की वजह से पेट में सूजन हो सकती है जो आम तोर पर गरम पानी की सिकाई से ठीक हो सकती है इसी तरह सूजन के कई कारण हो सकते हैं जिने कुछ घरेलू इलाज से ठीक और कम किया जा सकता है तो चलिए आपको बताते हैं अब सूजन को कम करने के लिए घरेलू पाए गरम पानी में नमक डाल कर उस से सूजन वाली जगह की सिकाई करने से आपको अराम मिल सकता है जीरा और चीनी को बराबर मात्रा में लेकर पीस लें और पानी के साथ दिन में दो से तीन बार लें ऐसा करने से सूजन में अराम मिलेगा नियमित खजूर खाने से भी सूजन की समस्य को दूर किया जा सकता है हाथ और पैरों पर सूजन दिखने पर प्याज के पेस्ट में हल्दी मिलाकर लगाने से सूजन कम होगी पैर पर मोच के कारण आई सूजन को बर्फ की सिकाई से अराम मिलता है हल्दी और गरम दूद पीने से शरीर की अंदुरूनी सूजन में काफी अराम मिलता है साथी बहरी सूजन भी ठीक हो सकती है हर वेक्ति में सूजन के कारण और लक्षन अलग हो सकते हैं इसलिए शरीर में नजर आते सूजन के लिए सिर्फ घरेलू नुसके पर निर्भन ना रहें तुरंट टॉक्टर से संपर्क करें इस वीडियों फिलाल इतना ही ऐसी ही तमाम जानकारियों के लिए बोल्ड स्काई को सब्सक्राइब करना ना भूले